ओम शांति। आज 30 दिसंबर 2021 हम सुन रहे हैं प्रातः साकार हिंदी मुरली आज का महावाक्य। इस महावाक्य में बाबा समझाते हैं, मीठे बच्चे सच्चे बाप के साथ सच्चे बनो, अगर सच नहीं बतलाते हो तो पाप वृद्धि को पाते जाते हैं। ये बहुत बड़ा महामंत्र बाबा हम हमें उपहार देते हैं, शिक्षा देते हैं। तो इसको हमें बहुत बहुत तो शक्तिशाली शिक्षा समझ करके पकारना। आज का प्रश्न है, जब तुम बच्चे कर्मातीत अवस्था का समीप पहुंचेंगे तो कौन सी अनुभूति करेंगे? उत्तर, ऐसा अनुभव होगा जैसे माया के तूफान सब समाप्त हो गए हैं, किसी भी विघ्न में घबराएंगे नहीं, अवस्था बड़ी निडर रहेगी। जब तक यह अवस्था दूर है तब तक माया के तूफान बहुत हैरान करते हैं। बाबा कहते, मीठे बच्चे जितना तुम रुस्तम बनते हो उतना माया भी रुस्तम होकर के आती है, लेकिन तुम्हें विजय प्राप्त करनी है, डरना नहीं है। बच्चे बाप के साथ सच्चाई सफाई से चलते रहो, कभी कोई बात छिपाना नहीं है। तो ये सावधानी, ये नियमानुवर्तिता हमें बहुत ध्यान से पालन करना है, तब हम तो विघ्न विनाशक स्थिति से हम कर्मातीत अवस्था जरूर बनेंगे। आज का गीत है जाग सजनिया जाग तेरा सुख का दिन आया कि आया। ओम शांति। यहाँ वाले बच्चे तो ये गीत तो रोज सुनते हैं, रोज सुनते हैं, बाबा का मुरली से सुनते हैं, रिकॉर्ड से सुनता है, सेंटर पर भी जो बीके रहते हैं तो वो सुनते हैं, बाहर वाले तो सुनते नहीं हैं। वास्तव में यह अमूल्य गीत है, ये सबको सुनाना चाहिए। वास्तव में यह गीत तो अनन्य बच्चों के घर में सबको रखना चाहिए। बाबा के जब भी कोई परिस्थिति आता है ये गीत हमें बहुत सुखानुभूति कराते हैं, तो सबको जगाना चाहिए ना। बाबा के खुद जागो तो सबको जगा पाएंगे, क्योंकि इस गीत का राज बहुत अच्छा है। नया युग आ रहा है, सतयुग आ रहा है। नया युग अर्थात सतयुग, यह है कलयुग, तो कोई कलयुग में नहीं रहना चाहता है। कलयुग का विनाश होना है ना, सतयुग में राजधानी तो होती ही है भारतवासियों की। तुम्हारा तो अभी बहुत तो ये लटरी लगने वाला है। उनको गोल्डन एजेड वर्ल्ड कहा जाता है। गोल्डन एजेड वर्ल्ड में गोल्डन एज भारत होगा, आयरन एजेड वर्ल्ड में आयरन एजेड भारत। आप देख रहे हो कितना लड़ाई दंगा मारा मारी चल रहा है, ये भी तुम ही जानते हो। तो गोल्डन एज में और कोई खंड अथवा धर्म होता नहीं। अभी है आयरन एज, इसमें सब धर्म है। देखो टाल टलिया पत्ते पेड़ पौधा सब है। भारत का भी धर्म है जरूर, भारत का धर्म है, आदि सनातन देव देवी धर्म है, परंतु वो देवी देवता नहीं है। बाबा ने काल भी बताया है, देवी देवता धर्म गुम हो गया है तो फिर होना चाहिए जरूर, जो थे वो अभी नहीं, वो होना है जरूर। तो बाप कहते हैं बच्चे मैं आकर स्थापना करता हूँ। तो पहले पहले बाप का परिचय देना है। शास्त्रों की जब कोई बात करे तो उनको कहना चाहिए ये तो भक्ति मार्ग के शास्त्र है, ज्ञान मार्ग का शास्त्र होता ही नहीं। ज्ञान मार्ग में तो भगवान और भगवान का बच्चा आमना सामना बात करते हैं। ज्ञान का सागर तो परमपिता परमात्मा को कहा जाता। जब वो आकर ज्ञान देवे तब सद्गति हो जाता है। यो गीता आदि भी भक्ति मार्ग के लिए है। बाबा ये भी सच बता दिया व्यासदेव जी ने, जो गीता बनाया है वो भक्ति मार्ग का सामग्री है। ढाई हजार साल हम भक्ति करने का ये तो बाबा कहते ये बहुत बड़ा विस्तार है। मैं तो आकर तुम बच्चों को ज्ञान और योग सिखलाता हूँ। ये परमपिता परमात्मा का ये दो बहुत सहज सरल ज्ञान और योग का शक्ति है। फिर बाद में यह शस्त्र बनाते हैं द्वापर युग में, जो फिर भक्ति मार्ग में काम आते हैं। अभी तुम्हारी है चढ़ती कला, तुम तुम्हें बाप आकर ज्ञान सुनाते हैं। बाप खुद कहते हैं बच्चे मैं जो तुमको सदगति के लिए ज्ञान देता हूँ वो प्राय लोप हो जाता है, सत्ययुग त्रेता में ज्ञान रहेगा नहीं। क्लियर बात बाबा कहानी रोज हमें सुनाते हैं। अभी बाबा कहते हैं तुम कोई भी शास्त्र आदि नहीं सुनो, वो रूहानी बाप तो सबका एक ही है ना। तो सदगति का वर्षा भी उनसे ही मिलता है। ये तो है ही दुर्गति धाम, सदगति धाम कलयुग को कहा जाता। जब कोई भी शास्त्र की वेद की अथवा गीता की बात करे तो बोलो हम जानते हैं सबको, हम त्रिसष्टि जन्म ढाई हजार साल तो ये सब हम पढ़ के आया है, परंतु यह भक्ति मार्ग का सामग्री है। हम उनका नाम लेबे ही क्यों, जो हम क्रॉस करके आया, अभी हमें फल मिल गया, ज्ञान प्राप्त कर लिया, भगवान को पा लिया, तो हमें पीछे जाने का कोई जरूरी नहीं। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ, मुझ बाप को याद करो, तो इस योग अग्नि से तुम्हारी संपूर्ण विकर्म विनाश हो जाएंगे। तो हमने देखा है त्रिसष्टि जन्म हमें तो इतना भक्ति करने का बाद हमारा कोई भी पाप हमारा तो विनाश नहीं हुआ। अभी हम देखते हैं तो ये थोड़ा दिन में हमारा कितना विकर्म विनाश हो जाता है। तो प्रैक्टिकल प्रूफ है हमारा जीवन। भक्ति में तो और कोई तो और ही विकर्म होते रहते हैं। क्यों? यह भगवान का कोई भक्ति में कोई instruction नहीं। ये ज्ञान मार्ग तो कदम कदम पर हमें श्रीमत पर चलना है। तो हमको बाबा ने कहा है मन मना भव, ये बहुत बड़ा हमारे लिए एक बहुत बड़ा तो माइलस्टोन है जो हमें अभी तो ये टच करना है। वही ज्ञान का सागर पतित पावन है। तो पतित पावन कृष्ण को नहीं कहा जाता, वो तो सतयुग का प्रिंस है। अभी हम एक बाप की, बाप का बात ही सुनते हैं, एक बाप दूसरा ना कोई। उनको कहते हैं शिव परमात्मा नमः। बाकी सब के लिए के लिए फलाना देवताय नमः, फलाना देवताय नमः। तो इस समय तो सप्तम प्रधान है ना, तो सतप्रधान बनने का रास्ता एक बाप ही आकर बताते हैं। अब जो लेवे तो उसका तो उन्नति जरूर होगा। अब इस एक बाप को ही हमें याद करना है, इसलिए हम बाप के सिवाय और किसी का बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। ब्रह्म को याद नहीं करना, बाबा कहते ये घर है, ये घर है बच्चे, घर को याद करने से विकर्म विनाश नहीं होंगे, परंतु घर में रहने वाले परमपिता परमात्मा को याद करने से विकर्म विनाश होता है। ये भी बाबा ने हमारे पेन पॉइंट समझाया है। जो सन्यासी अक्षर करके ब्रह्म को याद करते हैं और आत्मा सतप्रधान बन तो अपने घर चले जाएंगी, फिर आएगी पाठ बजाने। चक्रों का राज समझाना चाहिए। पहले तो यह समझे कि उन्हों को ज्ञान सुनाने वाला निराकार परमपिता परमात्मा। कहे तुम तो ब्रह्म से सुनते हो, ब्रह्मा से सुनते हो, तो बोलो नहीं नहीं, हम मनुष्य से नहीं सुनते हैं, ब्रह्मा तो मनुष्य है। इन द्वारा परमपिता परमात्मा हमको पढ़ाते हैं, समझाते हैं। हम ब्रह्मा को परमात्मा नहीं मानते, ब्रह्मा अलग है तो परमात्मा अलग है, सबका बाप शिव बाबा ही है, तो वर्षा भी उनसे ही मिलता है। यह है थ्रू ब्रह्मा है मिडल। ब्रह्मा को बाबा दलाल भी कहते, लॉन्ग बोर्ड भी कहते, पत्नी भी कहते हैं। ब्रह्मा से कुछ मिलता नहीं है। वास्तव में हमें जो प्रॉपर्टी हमें चाहिए वो शिव बाबा से हमें मिलना है। उनकी महिमा क्या है? महिमा सारी एक शिव बाबा की ही है। तो वो अगर इसमें नहीं आता तो तुम कैसे आते? बाबा ये भी हमें बताते हैं। तो अगर ब्रह्मा नहीं तो ब्राह्मणों का कोई नाम निशान नहीं होगा, ये सृष्टि का भी कोई नाम निशान नहीं होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है समझने का। शिव बाबा ने ब्रह्मा द्वारा तुमको एडॉप्ट किया है, तब तुम बीके कहलाते हो। तो ब्राह्मण कुल चाहिए ना, कोई मनुष्य अथवा शास्त्र आदि मुक्ति जीवन मुक्ति का रास्ता बता ना सके। निराकार परमपिता परमात्मा सदगति दाता ही रास्ता बताते हैं। बहुत बात तो नहीं करनी चाहिए, बाबा के ज़्यादा तिक तिक नहीं करना चाहिए, नब्जो देख करके हमें बात करना चाहिए, फट से कहना चाहिए। तो हमने जन्म जन्मांतर भक्ति की है, अब हमको बाबा कहते हैं अंतिम जन्म गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल फूल समान पवित्र रहो, मुझे याद करो, तो विकर्म तुम्हारी तो इस अंतिम जन्म के अथवा पास्ट जन्म के जो भी पाप है वो भस्मीभूत हो जाएगा, तो मेरे साथ तुम घर चल जाओगे, है? नहीं तो तुम्हें तो मौका ही नहीं मिलेगा, तो मैं अलाउ नहीं करूँगा।
पवित्र बिना होने बिना तो कोई जा नहीं सकती। पहले पहले बात ही एक समझाओ तो निराकार शिव बाबा कहते हैं, हे आत्माएं, मैं ब्रह्मा तन में प्रवेश होकर नॉलेज देता हूँ। ये बात को मानो, ये बात को स्वीकारो, ब्रह्मा द्वारा स्थापना करता हो तो ब्राह्मणों को शिक्षा देता हो। ज्ञान यज्ञ को संभालने वाले ही ब्राह्मण चाहिए। अब ब्राह्मण ही यज्ञ रक्षक है। तुम अपने को इस समान में अभी टिकाना है। मैं यज्ञ रक्षक ब्राह्मण हूँ। कलयुग को मृत्युलोक और सत्ययुग को अमरलोक कहा जाता। बच्चे, भक्ति की रात अब पूरी होती है, ब्रह्मा का दिन शुरू होता है। ब्रह्मा सो विष्णु, तो यह भी समझते नहीं। ये भी बाबा कहे तो बहुत इंपॉर्टेंट बात समझने के लिए, तो समझे तब जब सात दिन आकर के ज्ञान सुने। सात दिन का ज्ञान में पूरा समझ आएगा। कैसे ब्रह्मा सो विष्णु बनते हैं, विष्णु सो ब्रह्मा बनते हैं। प्रदर्शनी में किसको बुद्धि में नहीं बैठता, समय कम रहता है और फुर्सत इतना नहीं मिलता। सिर्फ इतना कहते हैं रास्ता बहुत अच्छा है, समझने समझने लायक है। तो मुख्य बात समझानी है, गीता के भगवान निराकार शिव है, कृष्ण नहीं। बाबा कहते हैं ये इंपॉर्टेंट बात उनको मन में बिठा दो, एक दिन ना एक दिन तो वो बीज वो बीज अंकुरोद्गम हो गए। तो ये ज्ञान पाने के लिए तरफ तरफ करके वो आएंगे, दौड़ दौड़ के आएंगे, अगर ये कोल का होगा तो। वो कहते हैं मुझे याद करो, कृष्ण नहीं कहते हैं, इसका वो राइट नहीं। बाकी यो जन्म जन्मांतर तो पढ़ते उतरते ही आए हो। बाबा कहते हैं बाकी सीढ़ी में झाड़, सीढ़ी से झाड़ पर ले जाना, पहले बाबा का परिचय देना, फिर सीढ़ी में ले जाना, फिर झाड़ में ले जाना। तुम हो निवृत्ति मार्ग वाले। सन्यासियों को दिखा करके कहना चाहिए, सन्यासी का जो शंकराचार्य का जो स्थापना किया हुआ संन्यास धर्म है, तो उनको बोलना चाहिए हम हैं प्रवृत्ति मार्ग वाले, हमारा है बेहद का संन्यास, वो तो घर बार छोड़ के जंगल में चले जाते हैं, हम घर गृहस्थ में रहते हुए विकार को हम संन्यास करते हैं। तो किसका बुरा हुआ? भगवान किसको स्वीकारेंगे? जब भक्ति पूरी हो जाती है तो सारी दुनिया से वैराग्य हो जाता है और भक्ति से वैराग्य हो जाता है। तो ये मूल बात बाबा समझाते हैं। दो बात हमें तो ये अच्छा रीति हमें पुरुषार्थ करना चाहिए, भक्ति से हमें वैराग्य करना और दुनिया से हमें वैराग्य करना। तो बाबा कहते हैं तो तुम मेरी आंखों पर बैठ करके दिल में बिठा करके तुमको ले जाऊंगा। भक्ति होती है रावण राज्य में। अब शिव बाबा शिवालय स्थापन करा रहा है। शिव जयंती भी भारत में मनाई जाती है। तो यह पक्का हो जाए कि शिव बाबा ने आकर भारत को स्वर्ग बनाया और नरक का विनाश किया, तो नई दुनिया में आने वाले ही यह राजयोग सीख रहे हैं और कोई नहीं। जो नई दुनिया में आने वाला नहीं वो तो राजयोग का तो ये राजयोग से क्रोश दूर रहेंगे, क्रोश माइल दूर रहेंगे। स्वर्ग में प्योरिटी, पीस, प्रॉस्पेरिटी सब कुछ है। तो ये जिसको ये कुल का है वो इसके लिए तड़पते रहेंगे। यह जो सन्यासी आदि है वो आधा प्योरिटी में है। बाबा कहते हैं राजा प्रधान है, क्यों? तो जन्म उनका गृहस्थी भिखारी घर से लिया हुआ है, तो ये फुल पवित्र नहीं। तो फिर बाद में संन्यास करते हैं। जो बाबा कहते हैं ये संन्यास भी पूरा संन्यास नहीं, हाथ का संन्यास है, तो ये समझाना होता है। बाबा कहते हैं ये बाबा का चित्र श्री बाद ले जाओ कल्प वृक्ष में, तो सब धीरे धीरे समझ पाएंगे। शिव बाबा पतित पावन हमको ब्रह्मा द्वारा समझाते हैं, ब्रह्मा द्वारा राजयोग सिखलाकर यो हमें बना रहा है। राजयोग द्वारा ही राजा स्थापन हो रही है। यह वही गीता एपिसोड अभी रिपीट हो रहा है। तुमको भी राजयोग सीखना है तो आकर सीखो, ये निःशुल्क व्यवस्था है, ये कोई पैसा का कोई बात नहीं। यह ज्ञान प्रवृत्ति मार्ग का है, तो यह ज्ञान प्रवृत्ति मार्ग का है। भगवान वाचो गृहस्थ व्यवहार में रहते पवित्र बन मुझे याद करो, तो विकर्म विनाश हो जाए और कोई उपाय नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं। पावन बनने का और कोई रास्ता नहीं। थोड़ी बात करनी चाहिए, ज़्यादा तिक तिक नहीं करना चाहिए, तो मोजना नहीं चाहिए। बाबा कहते, बाबा ने समझाया है, रात को बैठ कर के विचार करो, आज के सारा दिन में जो पास्ट हुआ, जो सर्विस होनी थी, ड्रामा प्लान अनुसार हुआ, पुरुषार्थ तो चलता है ना, चलना चाहिए ना, चेक करना चाहिए। और चेक करके जो कहा भी हमें चेंज करना हो तो ये चेंज करना चाहिए। प्रदर्शनी में बच्चे कितना मेहनत करते हैं, बाबा भी तो इसके लिए बहुत, बाबा तो बहुत रहम दिल बनते हैं। ये भी जानते हो ना, माया के तूफान बहुत करे हैं। कोई बच्चे कहते हैं बाबा तो, तो इनको बंद करो, माया को हमें पसंद नहीं है, हमको कोई विकल्प ना आए, ऐसा परिस्थिति करा दो। तो बाबा कहते हैं इसमें डरने का क्या बात है, तो हम तो माया को और कह देता हो और जोर से तूफान लाओ मेरे बच्चे को, मेरा बच्चा कितना परिपक्व हुआ है तो ये चेक करो। बॉक्सिंग में एक दो को कहते हैं क्या, जोर से ना मारो, उल्टा सुल्टा ना मारो तो लग जाएगा, मैं गिर जाऊंगा। तो तुम भी युद्ध का मैदान में हो तो तुम्हारा भी ऐसा परिस्थिति बनाना है तो माया तुम्हें कुछ करने का कोई चांस ना मिले। तो माया को तुम चांस क्यों देते हो? अगर तुम ढीला डाला होगा तो माया तुम्हें जोर से थप्पड़ लगाएंगे। तो माया के तूफान तो अंत तक आते रहेंगे बच्चे, जब karmateet अवस्था होगी तब खलास होंगे सब। तूफान बहुत आएंगे, डरने की कोई बात नहीं, बाबा मेरे साथ है। बाबा से सच्चा होकर चलना है, सच्चा चार्ट भेजना चाहिए। कोई बच्चे सवेरे उठकर की याद में बैठते नहीं, सोए रहते हैं। ये नहीं समझते अगर हम श्रीमत पर नहीं चलते तो हम अपने कल्याण के लिए अपने कल्याण कल्प कल्पांतर आपका सत्यनाशा कर देंगे। बड़ी भारी चोट खा रहे हैं।
बाबा कहते हैं अपना बारे में सोचना चाहिए ना, सभी तो अपना बारे में ही सोचता है। ऐसे भी बच्चे हैं जो कभी सच नहीं बोलते हैं, फिर उनको क्या गति होगी, तो गिर पड़ेंगे ना। माया थप्पड़ बड़ा जोर से लगाती है, पता नहीं पड़ता है तो कहाँ कहाँ से माया आकर के हमें तो ये बहुत डिस्टर्ब करता है। सारा दिन झरमई झगमई में रहते हैं, सच ना बतलाने से फिर वृद्धि होती जाती है, ये बढ़ते जाएगा। इसलिए बाबा से हमें माफ़ी मांगना चाहिए, नहीं तो सच बताना चाहिए। आज यह भूल किया, झूठ बोला, अगर सच नहीं बताएंगे तो वृद्धि होती जाएंगी, फिर कब सच्चा तो बनेंगे ही नहीं, तो बाबा भी क्या करेंगे। तो बतलाना चाहिए हमने ये ये डिसर्विस किया है बाबा, तो हमको क्षमा कर देना। सच ना बतलाने से फिर दिल पर चढ़ेंगे नहीं, ये भी बाबा कहते हैं। तो मेरे को दिल पर आने के लिए तो सच्चा दिल चाहिए ना, सच्चा साफ सुथरा चाहिए। सच्चाई खींचती है, सच्चा होगा तो बाबा का प्यार उन बच्चों को खींचता है। बच्चे खुद भी जानते हैं कौन कौन अच्छे सर्विस करते हैं, खुद का रिजल्ट खुद का पास ही है। अच्छे अच्छे बच्चे बहुत थोड़े हैं जगह में। चाहता हो तो गांव में अच्छी अच्छी बच्चियां को भेज दो, सब खुश होंगे। बाबा ने हमारे पास बम्बई की हेड, कलकत्ते की हेड भेज भेजी है। तो कोई भी मिले तो उनसे सीधी बात सुनानी है कि पतित पावन परमपिता परमात्मा संगम पर आकर यह महामंत्र देते हैं, मामा को याद करो, बस और कुछ नहीं। यह दीक्षा मंत्र और कुछ नहीं है, नियम भक्ति मार्ग का कोई नियम नहीं है। तो यह तो बाबा और बच्चों का और क्या है, रिलेशंस को हमें पक्का करना है। राजयोग तो बाबा तुमको ही सिखलाते हैं, तुम्हारा काम है औरों को भी रास्ता दिखलाना। बच्चे कहते हैं तो कलकत्ते चलो, और बच्चों को बाबा बच्चों के बिना कोई से बात कर ना सके। फिर कहेंगे ये तो कोई से मिलते नहीं है, हम कैसे समझे तो ये कौन है। तो क्योंकि उन्हों को तो भक्ति की बात है, आत्मा का बाप कौन है ये तो कोई बता नहीं सकते। शिव बाबा तो आते ही है भारत में। ऐसे ऐसे बातें समझाने में घंटा लग जाता है, तो बाबा ने कोई से मिलते नहीं है। इसलिए बाबा बच्चों को भेज देते हैं, बच्चा को सामना कर देते हैं। कोई आता है तो बच्चे ही तो बाबा का तो बाबा का काम चला देते हैं। बच्चों को ही माथा मारना है। यहाँ भी देखो तो बच्चों बच्चों के साथ कितनी मेहनत करनी पड़ती है सुधारने के लिए। बाबा बच्चों को सुधारते हैं तो बाबा बाहर दुनिया, बच्चे बाहर दुनिया को संभालते हैं। तो बाबा को सच्चा समाचार कोई नहीं देते हैं। बाबा हमने सन्यासी से बात की, फलाना प्रश्न हमको किया, हम जवाब नहीं दे पाया, तो हमने ये भूल की। सारा दिन क्या क्या करते हैं लिखना चाहिए ना। तो बाबा उसका तो ये काट छाट कर देंगे तो बाबा सुधार देंगे। बाबा ने बच्चों को समझाया है, मेरी से पूछे बिना किसी को चिट्ठी नहीं लिखो। तो बाबा से पूछेंगे तो बाबा ऐसे मत देंगे जिससे कल्याण, किसका कल्याण हो जाए। तो बाबा के पास तो लिख करके भेज दो तो बाबा करेक्ट कर देगा। बाबा तो जुक्ति बताएंगे ना, देही अभिमानी होकर लिखेंगे तो वो पढ़ करके गदगद हो जाएंगे बाबा भी, तो उसका वाइब्रेशन को समझ पाएंगे। शिक्षा तो बहुत अच्छी चारों ओर से बाबा देते हैं, लेकिन कोई ले पाते हैं, कोई ले ही नहीं पाते हैं। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट है लक्ष्मी नारायण बनने की, यह तुम्हारा बाप, टीचर, सदगुरु सब कुछ है एक साथ। तुम्हें कितना इंजन तुम्हें मिला हुआ है एक साथ तुम्हें सुधारने के लिए। तो हर बात में राय देते रहते हैं, फिर जवाबदारी तुमसे उतर जाएगी, तुम फ्री हो जाओ। बाबा इसके लिए जिम्मेदार है। धंधे आदि के लिए भी समझेंगे कि लाचारी हालत में हम किसी का हाथ में खाना पड़ता है, नहीं तो धंधा आदि छूट जाएंगे। चाय नहीं पी तो मिनिस्टर रूठ जाएगा। तो जुक्ति से कहना चाहिए हम इस समय चाय नहीं पीते हैं, और कोई जुक्ति देना चाहिए, हमको तकलीफ हो जाएगी। तो बाबा कहते हैं कहा शादी मुरादी है, नहीं जाएंगे तो नाराज हो जाएंगे। तो बाबा कहेंगे ऐसे ऐसे करो, जुक्ति से चलो। तो सब युक्तियाँ तो बाबा बता देते हैं, तो युक्तियाँ हम बता करके हम मुक्ति पा लेते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिखिलदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, बाप से सदा सच्चा रहना है। दिल तख्तनशीन बनने के लिए तो श्रीमत पर पूरा पूरा चलना है। नंबर दो, युद्धों के मैदान में माया के विकल्पों से, विघ्नों से डरना नहीं है बच्चे, अपना सच्चा चार्ट रखना है, झरमुई झगमुई नहीं करनी है। ये दो प्रैक्टिकल धारणा बाबा आज के लिए हमें स्पेशल देते हैं। आज का वरदान, स्वस्थिति द्वारा सर्व परिस्थितियों का सामना करने वाले अव्यक्त स्थिति के अभ्यासी भव। स्वस्थिति हमें तो जगाना है, परिस्थितियों को हमें सामना करना है, तो तब फरिश्ता जैसा हल्का स्थिति हमारा आ जाएगा। बाबा तो है ही है ना। तो जब अव्यक्त स्थिति का अभ्यासी की आदत ही बन जाएंगे तब स्वस्थिति द्वारा हर परिस्थिति का सामना कर सकेंगे। तो और ये आदत अदालत में ले जाने से बचा देंगे। लास्ट में अगर धर्मराज का तो ये सवाब बैठेगा तो हमें इसमें क्रॉस नहीं करना पड़ेगा। इसीलिए इस अभ्यास को तो जब नेचुरल और नेचर बनाओ तब नेचुरल कैलामिटीज हो, क्योंकि जब सामना करने वाली स्थिति से हर परिस्थिति को पार करने की शक्ति धारण कर लेंगे तब पर्दा खुलेगा। तो बाबा कहते हैं ये प्राकृतिक दुर्योग भी शुरू होगा, तो ये साइंटिस्ट का बॉम्ब्स भी गिरने का शुरू होगा। इसके लिए पुरानी आदतों से, पुरानी संस्कारों से, पुरानी बातों से पूरा वैराग्य चाहिए। ये पूरा वैराग्य चाहिए, ये स्थिति हमें जमाना चाहिए। आज का स्लोगन, स्वयं को निमित्त करणहार समझो, मैं नहीं बाबा मुझ द्वारा करा रहा है। तो किसी भी कर्म में थकावट नहीं हो सकती, क्योंकि ये बाबा का कर्म है, बाबा करा रहा है। तो आज का समान है, मैं अव्यक्त फरिश्ता आत्मा हूँ। ओम शांति।